पारशिवनी शहर के आसपास के इलाकों में मंगलवार दोपहर को हुई भारी बर्फबारी की वजह से किसानों के खेतों की फसलों को भारी नुकसान हुआ है।
वहीं खेतों में खड़ी किसानों की फसल बर्बाद हुई, जिसमें किसानों को लाखों रुपए का माल इस बारिश में तबाह कर दिया। जहां खेतों में कपास, गेहूं, चना फसलें बर्बाद हुई। करभान, पारडी, खंडाला, भागी माहिरी, ईटगांव, दिगलवाड़ी, पारशिवनी, पालोरा गांव में बड़े पैमाने पर बारिश की वजह से फसलों की तबाही हुई, जहां 400 से 500 हेक्टेयर में किसानों की फसल को ओले गिरने से नुकसान होने की जानकारी अधिकारियों ने दी। इसी के मद्देनजर विधायक आशीष जायसवाल के साथ और जिला परिषद सदस्य अर्चना भोया, तालुका कृषि अधिकारी गच्छे और गट विकास अधिकारी पंचायत समिति पारशिवनी, इन सभी ने नुकसान हुए इलाकों का जायजा लेते हुए तुरंत किसानों को मुआवजा देने के लिए दौरा किया। वहीं किसानों को मिलकर हुए नुकसान का जायजा लिया। साथ ही तहसीलदार ने तुरंत पटवारी से नुकसानग्रस्त किसानों के फसलों का सर्वेक्षण करने के आदेश दिए। जहां बड़ी संख्या में किसानों ने अपनी आपबीती सुनाते हुए नुकसान की जानकारी दी। नुकसानग्रस्त किसानों ने सरकार से मांग करते हुए नुकसान की तत्काल भरपाई करने की मांग की है। वहीं हुए नुकसान का सही दाम और भरपाई सरकार की ओर से किसानों को दी जाए, इस तरह की मांग किसानों की ओर से की गई है। जहां हजारों किसानों की फसलों को नुकसान होने से आने वाले दिनों में इन किसानों को खेती करना और लागत लगाना कठिन हो गया है, इसलिए शासन की ओर से तत्काल भारी मात्रा में सहायता करने का अनुरोध किसानों ने सरकार से किया है। वहीं विधायक आशीष जायसवाल इन्होंने तत्काल सभी इलाकों में दौरा कर परिस्थिति का जायजा लेते हुए किसानों को मदद करने का आश्वासन दिया और जल्द से जल्द किसानों को मुआवजा मिले इसके लिए अधिकारियों को आदेश दिए। साथ ही जिला परिषद सदस्य अर्चना भोया, दीपक भोया, तहसीलदार प्रशांत सांगड़े, कृषि अधिकारी गच्छे मैडम, गढ़ विकास अधिकारी पंचायत समिति पारशिवनी, इन सभी ने तत्काल नुकसान हुए इलाकों का दौरा कर हुए नुकसान का जायजा लिया। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।